किसी को अगर बैड लक विश करना होता है या फिर बुरा भला बोलना होता है तो वो अलग अलग तरीके होते हैं, लेकिन wwe के फ़ैन को अगर बुरा बोलना होता है पता है कैसे बोलते हैं? अबे मैं तो कहूँ, मैं तो कहूँ तुम्हारा wwe का जो है ना वो दो हज़ार अठारह उन्नीस वाला एरा वापस आ जाए। और भाई साहब जो फट जाती है फिर फ़ैन के हुए भैया प्लीज़ माफ़ कर दे, नहीं नहीं हमें ये चल रहा है यही चाहिए। <laughs> अबे लेवल भी तो यार, किसी को भी उठा, बॉबी लैशली को उठा लो भाई साहब, बॉबी लैशली की सिस्टर्स वाला सेगमेंट था उस टाइम पे, और आज देखो ब्रॉक लेसनर और बॉबी लैशली आमने सामने, आहा जिंदगी का आनंद है, इधर खाट पे बैठ के देखते रहो बस ये चीजें। तो क्या इस्तेमा चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxChetan, और आज का day 1 का जो बड़ा ही सदमा लगा है सबको, वो सदमे में और भी ज़्यादा फस उड़ रहा है अलग अलग चीज़ों का। जैसे कि यार क्या पेपर व्यू अब कैंसिल हो चुका है तो किसी और पेपर व्यू का रिटर्न देखने को मिलेगा, या फिर उसकी जगह क्या पता day 1 को जो अलग अलग जगह पे शिफ्ट कर दिया जाए। मतलब बहुत अलग अलग चीज़ें हो रही हैं। बट एक जो चीज़ जो अलग ही जगह से निकल के आई है जिसने मेरा ध्यान अट्रैक्ट किया, and that was the tweet from Subhojit Dey. उन्होंने लिखा कि six to seven PPVs are enough for a year. For last couple of years they have been going too far. It seems Triple H is taking the right step. Now starting में देखने में तो लग रहा है that is crazy, but he was not the only one, because उसके अलावा भी ऐसा उड़ती हुई खबर सी आ रही है कि यार wwe जो है you know less pay per views की तरफ जाने वाली है। एंड क्योंकि मैं इसके अगेंस्ट में हूँ तो इसीलिए मेरे को बहुत अच्छा ये टॉपिक लगा इस पर वीडियो बनाने के, कि इसके, इसके ऊपर अलग-अलग थॉट्स भी मिल सकते हैं, बिकॉज देयर आर पीपल जो कि लेस पेपर व्यूज में भी प्रेफर करने वाले हैं, but guys like me are definitely going to prefer one pay per view every month, and that is great because उसकी वजह से आप छोटे पेपर व्यूज दे सकते हो, आपको लेंथी पेपर व्यूज देने की जरूरत नहीं होगी। One of the prime example was All Elite Wrestling, किस तरह से उन्होंने कम पेपर व्यूज से शुरुआत करी, and look where are they now. मतलब उनके पेपर व्यूज की मुझे लगता है कि वैल्यू खत्म ही है। एक पेपर व्यू में इतने दबा के मैचेस डालने पड़ते हैं उन्हें, मतलब पढ़ने पड़ते हैं क्योंकि बाकी पेपर व्यूज नहीं होते तो फिर उनको कहाँ डालेंगे। तो ऐसे में मेरे को लगता है कि मंथली पेपर व्यूज ज़्यादा सेंस बनाता है। नाउ अगर Triple H is definitely thinking about कि यार छः सात पेपर व्यूज ही रखते हैं, हर दो महीने में एक पेपर व्यू आएगा, then that's a bad bad business tactic too, because business के पर्सपेक्टिव से भी आप देखो, जब आप बारह पेपर व्यू सोल्ड आउट कर सकते हो तो आप ऐसे में छः क्यों करोगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला कि अगर वो छः पेपर व्यूज कर रहे हैं तो फिर एक लाख स्टेडियम वो अचानक से भरने लग जाएंगे, ये भी नहीं होने वाला। अचानक से वो कोई ग्लोरीफाइड सुपरस्टार्स बनने वाले नहीं हैं, ये तो हम सबको पता है। और खैर उसका प्राइम एग्जाम्पल तो हमें अभी पता चल जाएगा, अगर नवंबर ओ सॉरी दिसंबर एंड जनवरी में कोई पेपर व्यू नहीं हुआ, सिर्फ डायरेक्ट जनवरी में एंडिंग में रंबल आया, तो उससे भी हमें पता चल जाएगा कि क्या लॉन्ग टर्म जो वेट होता है वो वर्थ इट होता है। बट I guess वो भी अच्छा नहीं है कंपेयर करना, बिकॉज हम रोड टू रॉयल रंबल को कंपेयर कर रहे हैं, और रोड टू रंबल चाहे कितना भी बड़ा हो, मेरे को लगता है कि वो अपने आप इंटरेस्टिंग हो ही जाएगा। बट जस्ट इमेजिन एक ऐसा भी टाइम आएगा जब आपको एक्सट्रीम रूल्स और फिर उसके बाद मान लो लेट से pay back type pay per view जिसका कुछ नहीं है, उसके बीच में टू मंथ्स का गैप मिल रहा है और पेबैक के बाद टू मंथ्स का गैप मिल रहा है, जिसके बाद एक अच्छा पेपर व्यू आ रहा है। तो दो अच्छे पेपर व्यू के बीच में आपको चार महीने का गैप मिल रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो जाएगा और ऐसे में आपके जो है फैंस जो है वो निकल भी सकते हैं। और और लाइक जब Roman Reigns के हमें बारह मैच देखने को मिल सकते हैं तो फिर आपको क्यों देखने हैं छह मैचेस, ये तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा। डेफिनेटली मैं इसके अगेंस्ट में रहने वाला हूँ इस चीज़ की कि triple h को जो इस चीज़ को प्रेफर करना चाहिए कि वो कम पेपर व्यूज़ रखे। नहीं, वो जितना है उतना ही ठीक है, मतलब twelve pay per views a year, और मे बी इलेवन, इलेवन भी ठीक है, बट उस छः सात तो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएंगे। और काट काट के किस किस को काटोगे भाई, एक पॉइंट आ जाएगा जब आपको money in the bank, extreme rules type pay per views भी काटने पड़ सकते हैं, तो वो तो मैं डेफिनेटली भी नहीं चाहूँगा, क्योंकि उसके अलावा आप like big four pay per views तो है ही है, उसके अलावा एक्सट्रीम रूल्स है and then money in the bank है, तो छः पेपर व्यूज़ तो यही हो गए, उसके अलावा कोई देखना ही नहीं है। तो मेरे को लगता है कि I am definitely with the side of twelve pay per views a year. और अगर हम सिक्स सेवन मतलब अगर मैं एडवांटेज भी देखना चाह रहा हूँ तो मेरे को एज सच एडवांटेज दिखाई नहीं दे रहा है six to seven pay per views की साइड पे, और अगर दिखता भी होता तो वो ऑल एलीट wrestling की तरफ से नज़र भी आ जाता, लेकिन नहीं आ रहा है क्योंकि वो लोग कर रहे हैं, वो सिक्स टू सेवन भी नहीं, वो और भी कम कर रहे हैं, वो फोर पेपर व्यूज़ करते हैं I guess per year. I I guess हो सकता है कि वो कुछ ज़्यादा ही कम है, हो सकता है कि सिक्स जो है सेंस भी बनाएगा कि हाँ हर दूसरे महीने में पेपर व्यू हो रहा है, बट ईदर वेज मेरे को क्योंकि एडवांटेज एज सच इसमें कोई दिखाई नहीं दे रहा, तो मेरे एज सच इसमें कोई स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस भी नहीं होने वाले। Now I would love to know your opinions, because mainly तो इसीलिए क्योंकि अब इससे रिलेटेड ही कमेंट्स आएंगे तो अब पता चलेगा कि एक्चुअली में कि अगर आपको बोला जाए कि आपको छः पेपर व्यूज़ देखने को मिलेंगे या फिर बारह पेपर व्यूज़ देखने को मिलेंगे, then what what would be your pick, और अगर इनमें से कुछ नहीं then आपका क्या सजेशन रहेगा, कमेंट्स में लिख कर बताओ। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।